नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। मैं यश राज तिवारी आज आप सभी के सम्मुख उपस्थित हुआ हूं आप लोगों की जन्मकुंडली का निःशुल्क अध्ययन करने के लिए। निःशुल्क जन्मकुंडली अध्ययन की सीरीज में हमारे आज तक एक सौ चौवन कार्यक्रम बन चुके हैं और इस सीरीज का जो आज का कार्यक्रम होने वाला है ये एक सौ पचपनवें नंबर का कार्यक्रम होने जा रहा है। साथ ही साथ इस सीरीज में आज तक आठ सौ पैंतालीस लोगों की जन्मकुंडली का अध्ययन निःशुल्क रूप से हो चुका है और आज के इस कार्यक्रम की जो पहली जन्मकुंडली होगी ये आठ सौ छियालीसवें नंबर की जन्मकुंडली होने जा रही है। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। यदि आप भी चाहते हैं कि आपकी जन्मकुंडली का अध्ययन मेरे द्वारा इस कार्यक्रम के माध्यम से ठीक इसी प्रकार से यूट्यूब पर वीडियो बना करके किया जाए तो आप अपनी बर्थ डिटेल्स, जैसे कि आप अपना नाम, अपने जन्म की तिथि, अपने जन्म का समय और अपने जन्म का स्थान, ये चारों ही चीज़ें किसी भी एक स्पेसिफिक प्रश्न के साथ में इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दीजिए। आपकी डिटेल्स को देने के तीन से साढ़े तीन महीने के बाद में आपकी जन्मकुंडली का अध्ययन मेरे द्वारा ठीक इसी प्रकार से यूट्यूब पर वीडियो बना करके किया जाएगा। जैसा कि आप सभी दर्शक जानते हैं कि देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन एक मई दो हज़ार चौबीस के दिन होने जा रहा है और ये राशि परिवर्तन प्रत्येक लग्न एवं प्रत्येक राशि के जातकों के लिए क्या फल लेकर के आ रहा है, क्या लाभ और क्या हानि, किन उपायों को करके आप देवगुरु बृहस्पति के गोचर काल को और श्रेष्ठ बना सकें, इन सभी पर हमारा एक बृहत वीडियो प्रत्येक लग्न एवं प्रत्येक राशि के जातकों के लिए बनाया जा चुका है। इस चैनल पर वर्तमान समय में जो आपको आई कार्ड पर लिंक देखने में मिल रहा है उस लिंक पर यदि आप क्लिक करते हैं तो आप उस प्लेलिस्ट पर पहुंच जाएंगे, नहीं तो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के जो राशिफल का प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट में जाकर के आप अपने लग्न एवं अपनी राशि के अनुसार देवगुरु बृहस्पति के राशि परिवर्तन के विषय में जान सकते हैं। साथ ही साथ क्या उपाय आपको करने चाहिए जिससे आप इस परिवर्तन को श्रेष्ठ बना सकें, उस विषय में चर्चा भी उस प्लेलिस्ट की वीडियोज़ में की गई है। जैसा कि आप सभी दर्शक जानते हैं कि देवगुरु बृहस्पति जन्म कुंडली के पांच भावों के कारकत्व को ग्रहण करते हैं, जैसे कि धन भाव के कारक देवगुरु बृहस्पति हैं, कुटुंब के कारक देवगुरु बृहस्पति हैं, शिक्षा के कारक, ज्ञान के कारक देवगुरु बृहस्पति हैं, संतान के कारक देवगुरु बृहस्पति हैं, विवाह कराने वाले प्लैनेट देवगुरु बृहस्पति हैं, भाग्य के कारक, धर्म के कारक देवगुरु बृहस्पति हैं, लाभ के कारक, बड़े भाई बहनों के कारक देवगुरु बृहस्पति हैं। तो इनका गोचर परिवर्तन जब होता है तो प्रत्येक जनमानस पर एक बड़ा प्रभाव देखने में मिलता है। तो जाकर के इन राशिफल के प्लेलिस्ट में देवगुरु बृहस्पति के राशि परिवर्तन को अवश्य ही देख लीजिएगा। साथ ही साथ उसी प्लेलिस्ट में हमारे मासिक राशिफल जो होते हैं प्रत्येक राशि के अकॉर्डिंग वो भी पब्लिश किए जाते हैं, तो जाकर के आप उसको देख लीजिएगा। साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट आए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने में मिल जाए। अब हम बिना विलंब किए अपने आज के इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और आज के इस कार्यक्रम की जो पहली जन्म कुंडली है आठ सौ छियालीसवें नंबर की, ये है मधुस्मिता राय जी की। तो मधुस्मिता जी आप तैयार रहें, आपकी जन्म कुंडली मैं ले रहा हूँ। डेट ऑफ बर्थ जो इन्होंने दिया है वो है 18 मार्च 2003। जन्म का समय इन्होंने बताया है सुबह के आठ बजकर के दस मिनट और जन्म स्थान जो है इनका वो है आसाम में बोंगाई गांव। मैं सर्च कर लेता हूँ जी, मिल गया है। mesh लग्न की आपकी जन्म कुंडली है मधुस्मिता जी और राशि आपकी बनती है singh. मंगल की वर्तमान समय में आपको महादशा चल रही है और मंगल में शुक्र का अंतर है। 2003 का आपका जन्म है, 20 वर्ष की आपकी उम्र है। मंगल में शुक्र का अंतर कुछ हद तक लग्नेश की दशा में सप्तमेश का अंतर आपको भटकाने वाला तो होता है, मंगल में शुक्र स्पेशली जब हो तो। मंगल में सूर्य का अंतर 28 मई से प्रारंभ हो रहा है। ये समय कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छा जाता हुआ मैं देख पा रहा हूँ। प्रश्न है इनका, जॉब कब होगी मेरी, प्लीज़ रिप्लाई। बस यही समय आ ही गया है आपका। एक तो जॉब लगने का योग चल ही रहा है, अगर आप प्राइवेट नौकरी इत्यादि के लिए, सामान्य नौकरी के लिए आप पूछ रहे हैं तो 28 मई के बाद में ही आपकी जन्म कुंडली आपको जॉब में प्रदर्शित करती है। मंगल की दशा में सूर्य का अंतर आपके जॉब के लिए कहीं ज़्यादा अच्छा मैं होते हुए देख रहा हूँ। अब देखिए क्या है आपकी कुंडली में, दशम भाव का स्वामी शनि है, वो जाकर के द्वितीय भाव में बैठा हुआ है। कहीं ना कहीं ये महाधनी योग भी है क्योंकि द्वितीय पति दशम में बैठे हैं, तो दशमेश और द्वितीयेश का परिवर्तन है। परंतु शनि और राहु की युति आपकी जन्म कुंडली के द्वितीय भाव में बनी हुई है। किसी भी स्त्री की जन्म कुंडली के जब द्वितीय भाव में शनि राहु की युति बने, वैसे तो शनि और राहु की युति श्रापित योग के नाम से जानी जाती है। नवमांश में भी आपके दिखाई पड़ रहा है कि शनि और केतु की युति बनी हुई है और मंगल शुक्र की युति नवमांश में है, तो ये कई बार मन के भटकाव को प्रदर्शित करती है। ऐसा जातक अपने जीवन काल में एक ना एक बार विपरीत की वजह से अपमानित जरूर होता है। तो ये आपकी जन्म कुंडली इस बात को प्रदर्शित कर रही है। दूसरी चीज, शनि राहु की युति द्वितीय भाव में है। कोशिश आप करें, बारहवें का स्वामी भी चतुर्थ में बैठा है, कि आपकी जो जॉब हो वो आपके जन्मस्थान से दूर हो। यदि आप अपने जन्मस्थान में रहेंगे तो आपको आपके जन्मस्थान में बहुत अच्छी ग्रोथ देखने में नहीं मिल पाएगी। षडबल में आपकी कुंडली में सूर्य काफ़ी कमज़ोर हो रहे हैं, आपको सूर्य की आराधना करनी चाहिए क्योंकि सूर्य इस कुंडली में पंचमेश होकर के बारहवें भाव में बैठे हैं, जो कि नाना प्रकार के कष्ट आपको आने वाले समय में देने वाले हैं। मंगल में सूर्य का अंतर नो डाउट ये समय आपके लिए अच्छा होता हुआ ही दिखाई दे रहा है, परंतु तीन अंश पे सूर्य है जो कि मृत अवस्था और षडबल में ही कमजोर है, तो आपको अपने सूर्य को बलवान करना चाहिए ताकि एक अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी आपको आने वाले समय में देखने में मिल सके। और जो मैंने आपसे कहा है कि अपने जन्म स्थान से दूर जाने का यदि आप प्रयास करें तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा। बाकी भाग्य इत्यादि के पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी कुंडली में कहीं कोई परेशानी नहीं है। भाग्य को लेकर के आपकी जन्म कुंडली काफ़ी अच्छी मजबूतियों को प्रदर्शित कर रही है। मंगल शुक्र की युति जो नौमांश में बनी हुई है, जिस पर अभी मैंने एक पॉइंट उठाया, आपको उसका स्पेशली ध्यान रखना है, क्योंकि मंगल में शुक्र का अंतर ही आपको अभी चल रहा है। संभावनाएं हैं कि किसी न किसी के साथ आप वर्तमान समय में हों और उसी व्यक्ति से आपको आने वाले समय में धोखे मिलने की पॉसिबिलिटीज़ भी दिखाई पड़ती हैं या उसकी वजह से मानहानि की स्थिति आपको देखने में मिल सकती है। तो आपको इस बात पर ध्यान देना है। और यदि किसी भी तरह का आपके रिलेशंस में अप्स एंड डाउन्स या कोई भी डाउट आता हुआ आपको दिखाए तो आपको सावधानी और सतर्कता रखनी अत्यंत आवश्यक है। उपाय के तौर पर सूर्याष्टकम का नित्य पाठ करिए, सूर्य भगवान को नित्य जल चढ़ाया करिए, रविवार के दिन नमक का त्याग करिए। और singh राशि होने के चलते अभी सप्तम भाव में शनि का गोचर हो रहा है, जो कि कई चीज़ों को आपकी डीले कर रहा है, जिसके चलते आप हनुमान जी की आराधना करें तो इन कुछ उपायों को करने से आपको काफ़ी हद तक लाभ देखने में मिल जाएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। अगली जन्म कुंडली जो है ये हीनल पटेल जी की है। तो हीनल पटेल जी आप तैयार रहें, आपकी जन्म कुंडली मैं ले रहा हूँ। डेट ऑफ बर्थ है इनका 27 मार्च 1999। जन्म का समय बताया हुआ है सुबह के पाँच बजकर के चालीस मिनट। जन्म स्थान इन्होंने दिया ही नहीं है। मुझे मेरे करियर के बारे में जानना है कि गवर्नमेंट जॉब लगेगी कि नहीं, स्टडी कंप्लीट हो गई है तो मुझे मास्टर करना चाहिए आयुर्वेद डॉक्टर में, या फिर मुझे क्लिनिक और प्रैक्टिस चालू करनी चाहिए, क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो प्रश्न देते समय जन्म स्थान देना चाहिए था। अब आ गया है तो मैं दिल्ली के अकॉर्डिंग ले लेता हूँ। अगर कुंडली सही बनती है तो अब आपकी वो लग्न 27 अंश पर है, तो हो सकता है कि अगर जन्म स्थान कुछ और हो तो गड़बड़ हो गई आपका। जब मैं आप लोगों से यही कहता हूँ कि आप हड़बड़ाएं मत, सभी की जन्म कुंडलियों का अध्ययन होगा, एक ही बार होता है और एक ही प्रश्न का चुनाव होता है। अगर भर देंगे कमेंट्स से, अभी मैं चेक कर रहा था तो किसी एक व्यक्ति ने तो अपने मतलब 8-10 सवाल लाइन से लगा दिए हैं, जैसे बस उन्हीं का है और कोई है ही नहीं। तो आप अपने स्पेसिफिक प्रश्न को दें, प्रॉपर डिटेल्स दें, जिसमें आपका नाम हो, आपके जन्म की तिथि, आपके जन्म का समय और आपके जन्म का स्थान हो, ताकि आपकी जन्म कुंडली प्रॉपरली निर्मित हो सके। और कोई एक प्रश्न जो कि आपको जानना अत्यंत आवश्यक है, जिसके चलते आप निःशुल्क में संपर्क कर रहे हैं, वो दिया करें, ताकि आपकी जन्म कुंडली प्रॉपरली बने और उस प्रश्न का प्रॉपरली मैं जवाब आपको दे सकूं, आपको मैं गाइड कर सकूं। यदि आप प्रॉपरली डिटेल्स नहीं देंगे और हड़बड़ाहट में बड़ा प्रश्न लिखेंगे, मल्टीपल प्रश्न को भर देंगे, तो यही चीज़ होगी। एटलीस्ट डिटेल्स को पूरा दिया करें ताकि आपकी जन्म कुंडली का अध्ययन प्रॉपर वे में हो सके। अब आ गया है तो मैं ले रहा हूँ, नहीं तो इसको कटवा दिया जाता। अब क्या है, क्वेश्चन बड़ा था तो वो सिलेक्शन के समय में भी समझ में नहीं आया होगा जिसने सिलेक्ट किया कि जन्म का समय इसमें दिया नहीं है, तो वो जन्म का स्थान इसमें दिया नहीं है। फिर भी kumbh लगन की जन्म कुंडली आपकी बनती है, राशि आपकी kark बन रही है। लग्नेश तृतीय भाव में जाकर के नीच राशि में है, मंगल की दृष्टि से दृष्ट होने के चलते नीचत्व उनका भंग माना जाएगा।
करियर के बारे में जानना है, गवर्नमेंट जॉब लगेगी कि नहीं लगेगी। द्वितीय भाव में सूर्य है, बारह अंश पर, नौवां अंश में सूर्य नीच राशि में है, दशमपति जाकर के बैठे हुए हैं भाग्य स्थान में, और केतु की महादशा आपको चल रही है। देखिए अभी तो सरकारी नौकरी का योग नहीं है, लेकिन अगर आप प्रयास करते हो तो आज से पाँच छः साल बाद में सरकारी नौकरी लगने के योग बनते हैं। स्टडी कंप्लीट हो गई है तो मुझे मास्टर करना चाहिए आयुर्वेद डॉक्टर में या फिर क्लिनिक और प्रैक्टिस चालू करनी चाहिए। देखिए व्यापार भाव का स्वामी द्वितीय भाव में है, द्वितीयेश के साथ है, बुध लग्न में बैठे हैं, अट्ठाईस अंश पर मृत अवस्था में है, साथ ही साथ गुरु के नक्षत्र में है, गुरु इस कुंडली में धन भाव का स्वामी होकर स्वग्रही है, तो व्यापार आपसे कराया जा सकता है, आप प्रैक्टिस चालू कर सकते हो। रही बात आयुर्वेदिक में जाने की, तो गुरु के पास में बल है, तत्वोत्तम भी वो हो रहे हैं, तो आपको गुरु की फील्ड में, आयुर्वेदिक फील्ड में भी आगे बढ़ाया जा सकता है। तो देखिए आपके पास में दो ऑप्शंस हैं अभी वर्तमान समय में। मुझे लगता है कि अगस्त 2025 तक, मतलब पूरा एक डेढ़ साल तक अभी आपको प्राइवेट जॉब, आपने लिखा है ना, नहीं लिखा है, हाँ, मास्टर्स करना चाहिए आयुर्वेद में या क्लिनिकल प्रैक्टिस चालू कर देनी चाहिए। नहीं, प्राइवेट जॉब तो नहीं लिखा है। तो मास्टर्स की अगर हम बात करते हैं तो मास्टर्स के लिए अभी केतु में शनि, केतु में गुरु चल रहे हैं, जाया तो जा सकता है। देखिए मास्टर्स के लिए भी अभी प्रैक्टिस शुरू करने के लिए समय ठीक नहीं है, प्रैक्टिस शुरू करने के लिए सही समय आएगा अगस्त 2025 के बाद में। मास्टर्स अब कितने साल का, दो साल का ही होता होगा, आइडिया नहीं है मुझे आयुर्वेदिक का कितने साल का होता है, लेकिन ठीक है आप मास्टर्स की तरफ आगे बढ़ें। मास्टर्स की तरफ आगे बढ़ना अभी की दशाओं के हिसाब से आपके लिए ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है, तो आप मास्टर्स के लिए ही आगे बढ़िए। और अगर जन्म का स्थान दिल्ली नहीं है, दिल्ली से दूर की जगह, kumbh लग्न की कुंडली आपकी नहीं है, सत्ताईस अंश पर लग्न है आपका, अगर नहीं है, mithun का नौवांश नहीं है, तो इस वीडियो में जो नंबर फ्लैश हो रहे हैं उस पर संपर्क करके अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन करा के ही इस क्वेश्चन का आप डिसीजन लीजिएगा। बाकी सरकारी नौकरी के लिए अभी इंतज़ार करना या तैयारी करना मुझे नहीं लगता कि अभी आपके लिए ठीक है। तैयारी करिए, लेकिन अपनी मास्टर्स की तैयारी के साथ में, अपने मास्टर्स के कॉलेज में एडमिशन लेने के साथ में बैठ करके सरकारी नौकरी की तैयारी करेंगी तो आप मान के चलिए कि अप्रॉक्स पाँच से छः साल अभी आपको बैठना ही पड़ेगा गवर्नमेंट जॉब के लिए यदि आपको जाना है तो। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप अभी मास्टर्स करिए, अगले साल में क्लिनिक को ओपन करने की तैयारी करिएगा, उसके साथ में सरकारी नौकरी की तैयारी करिए अगर ज़रूरत होती है तब तक, और योग आते हैं लग जाती तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो प्राइवेट प्रैक्टिस ही करिए, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। सरकारी नौकरी में जा कर के अगर हम उपायों को करके पुश करके आपको करा भी देते हैं तो आपका सर्वाइवल मुश्किल होगा सरकारी नौकरी में जाने के बाद। तो जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं उनको करिए। बाकी हनुमान जी की अत्यधिक आराधना, जो वार्षिक rashifal kark राशि का बताया है, जाकर के एक बार सुने, और देवगुरु बृहस्पति का जो राशि परिवर्तन बताया है उसको भी जाकर के एक बार सुनिए, वो तो आपके लिए कहीं ज़्यादा पॉजिटिव है। तो उसमें जो उपाय बताए हैं, बाकी वार्षिक rashifal में जो उपाय बताए हैं वो करना अत्यंत आवश्यक है। हनुमान अष्टक का पाठ करिए, हनुमान चालीसा का नित्य तीन बार पाठ करना आपके लिए अच्छा होगा। हफ्ते में या मंथ में एक बार सुंदरकांड का भी यदि आप पाठ करें तो ये उपाय करना भी आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होता हुआ दिखाई देता है।
आगे बढ़ जाते हैं। अगली जन्म कुंडली जो है ये मनोहर सलके जी की है। तो मनोहर जी आप तैयार रहें, आपकी जन्म कुंडली मैं ले रहा हूँ। डेट ऑफ बर्थ है इनका 21 नवंबर 2005, जन्म का समय है सुबह के पाँच बजकर के पैंतालीस मिनट, पंधाना, मध्य प्रदेश। tula लग्न की जन्म कुंडली है आपकी, राशि आपकी kark बनती है। देवगुरु बृहस्पति लग्न में बैठे हैं, लग्नपति तृतीय में बैठे हैं। तृतीयेश और लग्नेश का परिवर्तन है। आपके प्रश्न को पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, उम्र अभी आपकी काफ़ी छोटी है, 15-16 वर्ष की उम्र आपकी है। इस जीवन काल में दशम में शनि है चंद्रमा के साथ में, और मंगल भी लग्न को देख रहे हैं। इस जीवन काल में आपको जिस भी चीज़ की प्राप्ति होगी वो भयंकरतम संघर्ष और भयंकरतम पुरुषार्थ करने के बाद ही मिलने वाली है। भाग्य के कारक देवगुरु बृहस्पति लग्न में बैठ करके भाग्य भाव को देख रहे हैं, परंतु वो पराक्रमपति हैं, तो भाग्य का साथ भी तभी मिलेगा जब आप पराक्रम करते हैं। तो पराक्रम के साथ ही चीज़ें मिलने वाली हैं। इस बात की गांठ को आप बांध के रखें। अब मैं आपके प्रश्न को पढ़ता हूँ। इन्होंने लिखा है, गवर्नमेंट जॉब कब लगेगी and and in which field, graduation में कौन सा कोर्स करना बेटर रहेगा, मैथ्स का बैकग्राउंड है। गवर्नमेंट जॉब के योगों की पहले हम चर्चा कर लेते हैं। शनि बैठे हैं टेंथ हाउस में, नौमांश में दशम भाव में नीच राशि के गुरु हैं, स्वग्रही है सूर्य नौमांश में, लेकिन षडबल में आपका सूर्य बेहद कमजोर है। जन्म आपका रात का है और सोमवार के दिन का आपका जन्म है। आपके सूर्य को किसी भी ग्रह की दृष्टि नहीं मिल रही, एकमात्र मंगल की दृष्टि मिल रही है, परंतु उससे दृग्बल नहीं मिल पाएगा। तो सूर्य आपका जो है वो षडबल में काफ़ी कमज़ोर है। अब सरकारी नौकरी की प्रेडिक्शन के आधार पर दी जाए, हालांकि चलिए उसको देखते हैं। अभी मैथ्स का बैकग्राउंड है और ग्रेजुएशन किस फील्ड में करना बेहतर होगा। साइंस नहीं लिया था साथ में क्योंकि शनि मंगल का संबंध है, इंजीनियरिंग में करियर बनवाया जा सकता था आपका, नवमांश में भी बनता है। अब इंजीनियरिंग नहीं तो आपके लिए देखिए अकाउंटेंसी या फाइनेंस की लाइन में जाना आपकी जन्म कुंडली सबसे अच्छा दिखाती है। वैसे तो इंजीनियरिंग की फील्ड आपके लिए बहुत अच्छी थी कि इंजीनियरिंग की फील्ड में जाकर के आप अच्छा करियर बना सकते हैं। पता नहीं आपने साइंस लिया हुआ है साथ में या नहीं, लेकिन अगर नहीं लिया है तो कॉमर्स की लाइन में अकाउंटेंसी, बैंकिंग और फाइनेंस की लाइन में जाना आपके लिए अच्छा है और बैंकिंग के ही क्षेत्र में सरकारी नौकरी लगने की पॉसिबिलिटीज़ भी बनती हैं, तो आपको उसके लिए प्रयास करना चाहिए। अभी नहीं होने वाली है सरकारी नौकरी 2031 के बाद में, तब तक आपकी उम्र 25-26 साल हो जाएगी, वही समय भी होता है, ठीक है। अभी आप ग्रेजुएशन के लिए आगे बढ़ें, जिन फील्ड्स में मैंने बताया है आपको, कॉमर्स की लाइन में ही आगे बढ़िए, बीकॉम को लेकर के आगे बढ़ जाइए, वो करना आपके लिए अच्छा रहेगा। मैथ्स को चाहें तो साथ में लेकर के चल सकते हैं, मैथ्स आपका अच्छा दिखाई देता है मुझे, गुरु लग्न में बैठे हुए हैं, मंगल की दृष्टि लग्न पर है, मंगल का संबंध है लग्न से, और ठीक है वो भरणी नक्षत्र में बैठ करके तो कैलकुलेशन भी अच्छा ही शो करते हैं। और बुध जो बैठे हैं वो द्वितीय भाव में वक्री हैं, तो भाग्येश द्वितीय में बैठ करके वक्री है, तो बढ़िया है, कैलकुलेशन आपका मुझे अच्छा दिखता है। और आप मैथ्स कॉमर्स की फील्ड को लेकर के आगे बढ़ें, बीकॉम इत्यादि में आप आगे बढ़ें और बैंकिंग की प्रिपरेशन को शुरू करें। बैंकिंग में जाना आपके लिए कहीं ज़्यादा अच्छा मुझे आपकी कुंडली के हिसाब से दिखाई दे रहा है। उपाय के तौर पर हनुमान जी की आराधना, kark राशि आपकी भी है, वार्षिक राशिफल kark राशि का जाकर के सुनिए, जो उपाय बताए गए हैं उनको करिए। और गणेश जी का मंत्र ओम गंगणपतये नमः, इस मंत्र का बुधवार से प्रारंभ करके नित्य तीन माला जाप, और ओम घणी सूर्याय नमः, इस मंत्र का भी नित्य तीन माला जाप करना है रविवार से प्रारंभ करके। सूर्य भगवान को जल दीजिए, पिता का सम्मान करिए, इन कुछ उपायों को करिए, आप देखेंगे कि आने वाले समय में आपके अंदर आत्मविश्वास भी थोड़ा सा विकसित होगा, जो कन्फ्यूजन्स हैं, जो द्वंद्वता मन में चल रही है, उसमें भी कमी आएगी इन्हीं उपायों को करने से। तो इन उपायों को करिए, बाकी जो ग्रेजुएशन का है उसको लेकर आगे बढ़िए, बैंकिंग के लिए तैयारी करिए, बैंकिंग के लिए आपकी जन्म कुंडली ठीक है। कुछ हद तक टीचिंग के क्षेत्र में भी जॉब करके आपको सफलता दिलवाई जा सकती है। तो सरकारी नौकरी के लिए यदि टीचिंग इत्यादि के लिए आपको आगे बढ़ने का मन हो तो आप उसमें भी जा सकते हैं। और पंचमेश दशम में बैठे हुए हैं और सप्तमेश सप्तम में बैठ के लग्नगत गुरु को देख रहे हैं, तो लेक्चरारशिप के प्रति भी आगे बढ़ना, नेट इत्यादि की तैयारी करना भी आपकी जन्म कुंडली काफ़ी अच्छा प्रदर्शित कर रही है। तो अब आप सोच लीजिएगा इनमें से आपको जिसमें जाना है उस हिसाब से अपने करियर को डिसाइड कर लीजिए। तो प्रिय दर्शकों, इतनी ही जन्म कुंडलियों का अध्ययन करने के लिए आज मैं आप सभी के सम्मुख उपस्थित हुआ था। आशा करता हूं कि जितने भी लोगों की जन्म कुंडली का अध्ययन मेरे द्वारा इस निःशुल्क जन्म कुंडली अध्ययन के कार्यक्रम के माध्यम से हुआ वो सभी संतुष्ट होंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। वार्षिक राशिफल 2024 की सीरीज देवगुरु बृहस्पति के राशि परिवर्तन एवं मासिक राशिफल से संबंधित जो भी वीडियोस हमारे इस चैनल पर अपलोड किए गए हैं, इन सभी वीडियोस की प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जाकर के एक बार अवश्य ही चेक कर लीजिएगा। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।